नमस्कार, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 3 और आप हमसे जुड़े रहते हैं हमारे दूसरे माध्यम से भी जो है NCERT official YouTube channel, जहां पर आप ढेर सारे ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखते हैं। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में PMeVIDYA चैनल नंबर 3 पर आप हमसे जुड़े हुए हैं और आज की इस कक्षा में हम बात करेंगे हिंदी के तीसरी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए और आपके लिए हम जो शीर्षक लेकर आए हैं बच्चों बहुत ही रोचक है, बहुत ही दिलचस्प है। शीर्षक है सीखो, जो आपकी पुस्तक का अध्याय 1 है। अब आप सोच रहे होंगे कि हम अपने अभिभावक और अपने शिक्षकों से तो काफी कुछ सीखते हैं, लेकिन अब और भला क्या सीखें और किससे सीखें? तो क्या आपको पता है कि आप काफी चीजों से काफी चीजें सीख सकते हैं और अपने आसपास अगर आप नजर घुमाएंगे तो आप उनसे भी काफी बातें सीख सकते हैं। और किनसे क्या सीखा जा सकता है आपको बताएंगे हमारी विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं श्रीमती कविता बिष्ट मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, नमस्ते रेनू।
नमस्ते मैम। और बच्चों हम आप सभी को बता दें कि मैम जो है हेड मिस्ट्रेस हैं केवी एनएमआर NCERT नई दिल्ली में और उसके साथ ही मैम ने NCERT की पुस्तक लेखन में भी सहयोग किया है। तो आप अपनी सभी बातें, अपनी सभी प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। अगर आप इस कविता पाठ के बारे में ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं या फिर आपके मन में कोई बात है जो आप हमसे साझा करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल के माध्यम से भी अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class third at the rate C I T dot N I C dot I N. तो हमें रहेगा आपकी बातों का, आपके अनुभवों का इंतजार। तो आप हमसे जुड़िए, तब तक हम अपनी विशेषज्ञ के पास चलते हैं। मैम हम आपसे जानना चाहेंगे, हमारा आज का जो शीर्षक है, कविता का शीर्षक है सीखो, तो बहुत ही दिलचस्प है मैम, ये बहुत ही रोचक लग रहा है। तो बच्चे इसमें क्या कुछ और किससे सीख रहे हैं मैम?
आ, पहले तो मैं बता दूं बच्चों कि आप सभी का धन्यवाद। और ये जो हम आज पाठ शुरू कर रहे हैं, एक छोटी सी प्यारी सी कविता है, जैसे आपको रेनू दीदी ने बताई दी है, जिसका शीर्षक है सीखो, और ये ली गई है आपकी नवीन पाठ्य पुस्तक और जिस पुस्तक का नाम है वीणा।
हम्म।
तो रेनू, आप देखोगे जैसे वीणा की जो ध्वनि होती है, सुर निकलते हैं, कितने मधुर होते हैं।
जी।
तो ये पुस्तक में जो आज हम कविता से शुरुआत करने वाले हैं, पहली कविता है, जरूर वो कविता भी हमें कुछ तो सिखा रही होगी।
हम्म।
और जैसे आपको रेनू दीदी ने बता ही दिया है कि हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, तो रेनू आप सही कह रहे हो कि बच्चे सीखते हैं, हम भी सीखते हैं, और सीखना जो ये है, बोलते हैं ना कि चलता जाता है अंत तक, हमारे जीवन के अंत तक हम सीखते रहते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी से।
जी। हम्म।
जैसे हम शिक्षक हैं तो हम अपने बच्चों से भी सीखते हैं, जैसे बच्चे हमसे सीखते हैं। तो रेनू, यहाँ पे गौरव भी कुछ बातें करने आया हमसे, तो बुला लें उसे।
हम्म। अच्छा, हाँ जी, बुला लीजिए मैम।
तो बच्चों, आपका प्यारा दोस्त गौरव भी आया हुआ है, चलो पूछते हैं गौरव क्या कहना चाहता है। हेलो दीदी।
हेलो गौरव, कैसे हो तुम?
दीदी मैं बहुत अच्छा हूँ।
हम्म, और तुम्हें देख के लगता है तुम भी कुछ है तुम्हारे पास बताने के लिए।
हाँ दीदी, मेरे प्यारे मित्रों, आप ना ये कविता सुन के आपको बहुत मजा आएगा। पता है, इसमें ना, इस कविता में रंग बिरंगे फूल हैं, पेड़ हैं, नदी है, दीपक भी है। तो ये सारी चीजें हमारी रेनू दीदी ने तो बताया ना, सिखाती है हमें कुछ ना कुछ, तो ये भी कुछ सिखाती होंगी। दीदी, मैं भी ना बहुत उत्साहित हूँ अपनी नवीन पुस्तक के लिए, इसीलिए आज ना दौड़ दौड़ के आया हूँ।
हम्म।
और और ये पहली कविता है और हमारी नई नई किताब से वीणा, तो मैं बहुत मजे से और शांतिपूर्वक सुनना चाहूंगा।
हम्म।
और दीदी, आ, आ, क्या मैं कुछ प्रश्नों के उत्तर भी दे सकता हूँ?
हम्म। देखो, तुम प्रश्नों के उत्तर दे सकते हो, लेकिन अभी अभी तुमने कहा कि तुम शांतिपूर्वक ये पूरी कविता पाठ सुनोगे। हम्म हम्म।
हाँ दीदी, मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ, मैं सुनूंगा प्यार से और शांतिपूर्वक। तो दीदी, आ, हम मैम से कहते हैं जल्दी से कविता सुना दे।
हम्म। जी।
तो मेरे प्यारे मित्रों, चलो पहले कविता सुनते हैं, मैंने सिर्फ देखी है, आज सुन भी लेते हैं।
हम्म।
तो बच्चों, हमारा गौरव तो आया हुआ है हमें बताने भी और सुनने भी। वो क्या बताएगा वो बाद में सुनेंगे, लेकिन पहले हम अपनी कविता देखते हैं।
जी।
ठीक है बच्चों, और रेनू शुरुआत करें।
जी मैम, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की कविता की।
और बच्चों, इस कविता का शीर्षक है सीखो, जैसे कि आपको दीदी ने पहले ही बता दिया है।
हम्म।
तो पहली पंक्ति जो हमें बता रही है, फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना। तो कितना प्यार से और कितने अच्छे से हमारे कवि ने फूलों से और तरु यानी कि पेड़ों से हमें कुछ सिखाया है। तो फूल क्या सिखाते हैं रेनू? फूल हमें सिखाते हैं कि हमें हमेशा हंसना चाहिए और फूल देखकर सभी खुश हो जाते हैं।
जी। हम्म।
और रंग बिरंगे फूल किसे पसंद ना हो, और हमारे बच्चों की दुनिया वैसे ही रंग बिरंगी होती है, तो उन्हें तो फूल देखकर और भी मजा आता होगा और उन्हें फूलों से हमेशा बच्चों को ही नहीं, हम बड़ों को भी फूलों से ये सीखना है कि हमें हमेशा हंसना है।
जी। हम्म।
और भौरे, भौरों तो बहुत सुंदर गाने सुनाते हैं, तो उनका गाना सुनना सभी को पसंद है और वो नित्य गाना गाते रहते हैं।
हुँ।
तो भौरे भी सिखाते हैं, चाहे दुख हो या सुख हो, हमें हमें गाते रहना चाहिए।
हुँ। गाते रहना चाहिए।
और फूल हमें हमेशा खुशी से आनंदित होते हुए खुश रहना सिखाते हैं।
जी।
तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना, यानी कि हमारे जो पेड़ हैं उनकी टहनियाँ, तुमने देखा होगा जिस टहनी पर बहुत सारे फल लगे रहते हैं, जिस पेड़ पर, उसकी टहनियाँ कैसे होती है रेनू?
हुँ। हुँ। मैम वो थोड़ी ना झुकी हुई होती।
हाँ, क्यों झुकी हुई रहती है?
हुँ। क्योंकि उन पे जो फल है उनका थोड़ा-सा भार होता है और ये बात मुझे बहुत अच्छी लगती है कि जो फलदार पेड़ होता है वो हमेशा झुका हुआ रहता है।
हाँ, हमेशा झुका रहता है।
जी।
तो तरु यानी कि पेड़ हमेशा उसकी जो टहनियाँ होती है हमें सिखाती है कि हमें झुकना चाहिए, शीश झुकाना चाहिए। शीश कहाँ झुकाते हैं हम? बड़ों को देखकर, सम्मान पूर्वक दे, देखकर।
जी, सम्मानपूर्वक।
और साथ ही साथ रेनू, जब हम किसी को अच्छा करते हुए देखते हैं तो उसके आगे भी नतमस्तक होते हैं कि नहीं?
हुँ। जी। जी।
तो बच्चों की हमारी जो डालियाँ रहती हैं, डालियों में जब फल लगे रहते हैं, वो जब भार हो जाता है तो वो अपना शीश झुकाती है, यानी कि वो भार से नीचे झुक जाती है। वैसे ही हमारा जो सर है वो भी जब कोई अच्छा कार्य करता है या कभी हमें किसी को सम्मान देना है तो हम शीश झुकाते हैं। तो ये भी सारी चीजें प्रकृति हमें सिखाती है। तो यहाँ पे कितने सुंदरता से कवि ने हमें बताया कि फूलों से हम क्या सीखते हैं, भौरों से हम क्या सीख रहे हैं और हमारे पेड़ों की टहनियों से क्या सीखते हैं। अब आगे देखते हैं और क्या-क्या सीख रहे हैं प्रकृति से।
जी।
सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना, दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। तो सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना। तो हवा का जब झोंका आता है तो कैसे लगता है?
हुँ। मैम बहुत अच्छा-सा और ऐसा लगता है कि आपको जो हवा है वो बहुत अच्छे से सहला रही है।
सहला रही है।
जी।
तो हमेशा हमें हवा से कोमल भाव, भाव भी तो बहुत अच्छे होते हैं, कोमल लगते हैं कि नहीं?
हुँ। हुँ। हुँ।
उसके भाव कठोर तो नहीं लगते?
नहीं।
तो कोमल भाव हमें कौन सिखाता है? हमें सिखाती है हवा, यानी कि पवन। दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। तो बच्चों, दूध और पानी को जब हम मिलाते हैं, क्या हमें पता चलता है कि पानी और दूध का फर्क?
नहीं मैम, वो आपस में इतने घुल-मिल जाते हैं कि आप उसको अलग भी नहीं कर सकते हैं।
नहीं पता चल। और वैसे ही हमें एक दूसरे से भी मिलना और मिलना है और मिलाना भी है, यानी कि अपने आपसी संबंध कैसे बनाना है, मधुर बनाना है, उनके साथ मिलना है।
जी। हम्म।
यानी कि हम कहते हैं कि बोलते हैं भाईचारा की भावना आती है हमारे में, मित्रता की भावना आती है।
हम्म।
जब हम एक दूसरे से मिलते हैं, हमारे विचार भी मिलते हैं।
हम्म।
मिलते हैं कि नहीं? जब विचार नहीं भी मिलते हैं तो हम क्या करते हैं, अलग हो सकते हैं?
नहीं।
हम क्या कोशिश करेंगे बच्चों, आप तीसरी कक्षा के बच्चे के अगर हम आपसे पूछते हैं, आप कक्षा तीसरी में आए तो इनके लिए भाव सोचना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा।
हम्म।
लेकिन रेनू, जब अगर मैं आपसे कहती हूँ कि अगर आपके और मेरे विचार नहीं मिलेंगे तो हम पहले क्या करेंगे?
हम्म।
पहले तो हम कोशिश करेंगे कि अपनी बात को स्पष्ट रूप से सामने रखेंगे।
हम्म।
और जब हम रखते हैं तो एक बोलते हैं ना, एक कन्विंसिंग पावर की, कि हम सोचेंगे, हम समझेंगे एक दूसरे को, और जब हमें समझ आ जाएगा कि मैं गलत हूँ या जो मेरे सामने है वो गलत है, जब वो गलत है तो हम कोशिश करेंगे कि उनको सही दिशा दिखाएंगे।
हम्म। जी।
और जब मैं गलत हूँ तो मैं कोशिश करूंगी कि रेनू दी जो आपकी बता रही है वो सही है, तो ज़रूर उनकी बात मानूंगी। और दूध और पानी जब मिलते हैं वो अलग नहीं हो सकते हैं, और जब हमारे विचार मिल जाते हैं तब हम भी अलग नहीं हो सकते।
नहीं हो सकते।
तो कितनी सुंदरता से कवि ने ये भाव स्पष्ट किए हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो बच्चों आगे देखते हैं आगे क्या-क्या आपको प्रकृति सिखा रही है। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। अरे वाह, सूरज की किरणें तो हमें सिखाती हैं जगना और जगाना, क्योंकि जब सुबह उठते हैं तो सबसे पहले किसके दर्शन होते हैं हमें?
हम्म। हम्म। सूरज के मैम।
सूरज के।
हम्म।
सूरज की किरणें जैसे ही आती हैं तो यानी कि हमें उठना है, मतलब सुबह हो गई है, मतलब समय आ गया है हमारे उठने का, जगने का और जगाने का।
हम्म। जगाने का।
<laughs> तो जगना भी है और जगाना भी है।
हम्म।
साथ ही साथ लता और पेड़ों से हमें क्या सीख मिलती है कि एक दूसरे को गले लगाना है।
गले। जी।
तो गले लगाना क्यों नहीं, गले लगाना सभी को पसंद है कि नहीं बच्चों? आपको भी जब आपकी मम्मी गले लगाती है तो आपको कैसे लगता है, कैसे भाव आपके आते हैं? आपको कोमल हृदय जो उनके निकलते हैं, उनमें से शब्द निकलते हैं, और जब वो अपने गले लगाती हैं तो आपको बहुत मजा आता होगा, आपको बहुत प्यार उमड़ता होगा आपका।
हम्म।
वैसे ही लता और पेड़ हमें सिखाते हैं कि सबको हमें गले लगाना है, यानी कि अगर कोई भी बात या कोई भी हमारे बीच में दूरियाँ हैं तो उसे हमें मिटाना है।
मिटाना है। जी।
यानी कि जैसे हमने कहा कि हमारी एक दूसरे की कोई भी भावना या कोई भी ठेस पहुंचती है उसको दरकिनार करते हुए अपने आगे के विचार बहुत अच्छे से सामने वाले के समक्ष प्रकट करते हुए एक दूसरे के गले लगना है।
हुँ।
तो बच्चों, आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि हमारे प्रकृति में कुछ ना कुछ हमें चाहे फूल हो या सूरज हो, सब सिखा रहे हैं। दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना, पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। अरे वाह, दीपक हमें हमेशा, बच्चों हम जब अंधेरा होता है दीपक जलाते हैं, दीपक से हमें क्या मिलती है?
हुँ।
रोशनी।
रोशनी।
और रोशनी होते ही क्या हो जाता है? अंधेरा दूर हो जाता है। तो दीप ऐसे ही हमें दीपक की तरह होना चाहिए, बनना चाहिए कि जिंदगी में चाहे हमारे मित्र हो या हमारे आसपास रहने वाले, उनके जीवन में कोई भी अंधेरा, अंधेरा यानी कि हमारे जीवन में कोई कठिनाई आती है तो एक दीपक की तरह खड़े रहकर उनकी कठिनाई को दूर करने में मदद करनी है, यानी कि उनके लिए रोशनी बनना है।
हुँ। हुँ। बना बनना है। जी।
तो और उसके साथ साथ हमें पृथ्वी क्या सिखाती है? पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। तो पृथ्वी हमारी सेवा करती है कि नहीं करती रेनू?
मैम काफ़ी हद तक और हर मायने से करती है मैम।
एक आप उदाहरण दे सकते हैं?
मैम देखिए हम इस ग्रह में रहते हैं और यहाँ पर हम कई लोग खेती करते हैं, उसी को हम खाते हैं, फल होते हैं उनको हम खाते हैं और पानी भी हमें यहीं से मिलता है।
हम्म। यस, जो हमारी सारी चीजें जो हमारे लिए बहुत जरूरतमंद होते, चाहे पानी हो, फल हो, खाना, हवा, सारी चीजें यहीं पर है।
हुँ। हुँ। जी।
और पृथ्वी यही तो बोलती है कि सच्ची सेवा करना, ये किससे सीखना है? हमारे पृथ्वी से सीखना है। क्या पृथ्वी इसके लिए हमसे कुछ लेती है क्या?
नहीं मैम, वो हमसे कुछ डिमांड नहीं करती है अ, और ऐसा कभी कहती भी नहीं है कि मुझे कुछ चाहिए, उसे उसमें सिर्फ़ देने का भाव है।
हम्म। देने का भाव है, सिर्फ हमें देने का भाव जो सिखाती है वो सच्ची सेवा करने का वो है हमारी पृथ्वी।
हुँ।
तो बच्चों, हम पृथ्वी की बात यहाँ कर रहे हैं, तो मेरा आपसे एक प्रश्न है, जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आप पृथ्वी की सेवा कैसे करेंगे?
हुँ।
क्योंकि पृथ्वी प्राणी हमारी सेवा कर तो रही है, तो हमारे बच्चे का भी कोई ये बनता होगा कि वो सेवा करे।
हुँ। जी मैम।
तो जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा कि आप कैसे सेवा करनी चाहोगे उनकी। रेनू, अगर आपसे पूछो तो आप कैसे सेवा करोगी?
हुँ। मैम पेड़ लगाकर।
अरे वाह, अब आपकी रेनू दीदी ने तो बता दिया है कि वो पेड़ लगाकर सेवा करनी चाहिए, तो आप भी जल्दी से कमेंट करके हमें बता दीजिए कि आप कैसे सेवा करेंगे।
अब आगे देखते हैं बच्चों और कौन-कौन हमें सिखाता है। जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना, और धुएँ से सीखो हरदम ऊँचे ही पर चढ़ना। तो रेनू, जलधारा की बात करते हैं हम।
हुँ। हुँ।
जब जलधारा देखती हो आप तो जल जब गिरता है तो कैसे बहता है? आगे बढ़, सीधा, और हमेशा उस जब बढ़ता है तो आगे बढ़ता है, कभी पीछे बढ़ते हुए देखा है तुमने?
आगे मैम, सीधा। हुँ। जी। उहुँ, नहीं।
तो जलधारा भी हमें कुछ सिखाती है, यानी कि हमें हमेशा आगे बढ़ना है। तो बच्चों ध्यान रखना, जब आगे बढ़ने की बात आती है तो इस आगे बढ़ने में ये नहीं है किसी को चोट पहुंचाकर हमें आगे बढ़ना है, पर हमें अपनी मेहनत से श्रम करके आगे बढ़ना है। और हमारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे जो अभी तीसरी कक्षा में आए हैं वो मेहनत करना जानते हैं, क्योंकि दूसरी कक्षा में भी ऐसी कविताएँ थी और ऐसे पाठ थे जहाँ पे उन्हें मेहनत श्रम का समानार्थक अच्छे से पता हो गया, वो जान गए हैं कि किस कहानी से उन्हें सीखा होगा।
हुँ। जी।
अगर आपने सीखा होगा तो जरूर हमें कमेंट करके बता दीजिए।
हुँ। जी।
और धुएँ से सीखो हरदम ऊँचे ही पर चढ़ना। तो बच्चों ये देखिए, इसमें आप कविता का जब हम ये लास्ट पैरा ये ले रहे हैं हम यहाँ पे वाक्य, तो यहाँ पे दिया है कि धुएँ से सीखो हरदम ऊँचे पर ही चढ़ना। तो बच्चों आपने धुआँ देखा होगा, अगरबत्ती का धुआँ, धुआँ बोलेंगे मतलब जब निकलती है उसमें आप देखोगे कि वो हमेशा ऊपर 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 जाती है।
हुँ। हुँ, जी।
और आप कभी ऐसे देखोगे जो हमारी जो हवा होती है, धुआँ होती है, धुएँ की बात करते हैं, धुआँ कैसा होता है? लाइट होता है, हल्का।
बहुत लाइट बहुत हल्का, जी।
तो हल्का होने की वजह से वो हमेशा कहाँ रहता है? ऊपर।
हवा में ऊपर।
हाँ, जैसे हमारा गुब्बारा।
हुँ। जी।
तो बच्चों हमारा जो गुब्बारा है जब हम उसमें हवा भरते हैं वो कैसा रहता है? हमेशा ऊपर। और आपको गुब्बारे तो बहुत पसंद होंगे, नन्हे मुन्ने बच्चों को गुब्बारे, वो भी रंग बिरंगे।
बहुत ज़्यादा।
और आजकल तो मैंने बाजारों में देखे कि गुब्बारे भी अलग-अलग आकार के आ रहे हैं, तो बच्चे खूब ये उड़ाते रहते हैं।
हुँ।
और कुछ गुब्बारे तो उड़ाते हुए भी देखा है मैंने, जैसे पतंग उड़ाते हैं बच्चों।
हुँ। हुँ।
तो बच्चों आप धुएँ से भी कुछ सीख सकते हो। धुआँ हमेशा, हाँ आप सोच रहे होंगे कि क्या सिखा रहे हैं, क्योंकि धुएँ से बचने के लिए हम तो मास्क लगाते थे, पर यहाँ धुएँ की बात, बच्चों ये धुआँ जो हम बता रहे हैं और वो धुआँ जो पॉल्यूशन प्रदूषण की बात करते हैं उसमें बहुत फर्क है।
<chuckles> जी।
प्रदूषण के लिए तो आपको कुछ काम करना है। अभी हमने आपसे प्रश्न किया था कि आप प्रकृति के लिए क्या-क्या करेंगे, तो प्रदूषण कम भी तो कर सकते हैं हमारे बच्चे।
हुँ। बिल्कुल।
प्रदूषण कम करने के लिए बच्चों क्या-क्या आप कर सकते हो ये भी आप हमें बता दीजिए।
हुँ।
तो वो धुएँ की बात नहीं कर रहे हम, यहाँ पे धुएँ की बात कर रहे हैं जिससे हम सीखेंगे कि हमेशा हमें आगे बढ़ना है। तो जैसे आपको हमने एक उदाहरण बता दिया, जैसे अगरबत्ती का भी धुआँ है, और किसका धुआँ हो सकता है?
हुँ।
आपने कभी अपने पुराने रेलगाड़ी देखी होगी तो स्टीम इंजन, तो धुआँ कैसे जाता है?
हुँ। स्टीम इंजन। जी।
पहले जब हम जाते थे गांव रेनू, तो हमें ना वो देखने में बहुत मजा आ जाता था।
हुँ। हुँ।
कहीं खड़े रहते थे तो धुआँ ऐसे दिखता था ना, तो अरे गाड़ी आ रही है तो समझ जाते थे।
जी।
और कभी हम जाते थे अपने गांव जाने की बात आती थी तो मजा ही कुछ और होता था उस गाड़ी में बैठने का।
हुँ।
और अभी तो बच्चों को देखना मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी हम धुएं की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो बच्चों ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर आपने सीखा होगा, क्योंकि ये हमारे नवीन युग के बच्चे हैं, इन्होंने कोरोना काल देखा है, इन्होंने प्रदूषण देखा है, तो ये सोच रहे होंगे धुआं भी हमें कुछ सिखाता है, इसलिए हमने ये बात कही है बच्चों आपके लिए।
हुँ। हुँ। <laughs>
तो कविता में हमने बहुत सारी चीजें देखी है जो हमें कुछ ना कुछ सिखा रही हैं। तो बच्चों इस कविता में आपको प्रकृति से कौन-कौन क्या-क्या सिखा रहा है, जल्दी से कमेंट करके हमें बता दीजिए।
हुँ।
तो रेनू, यहाँ पे क्या-क्या आए थे जो हमने देखे?
मैम मुझे लगता है कि प्रकृति के सारे अ, बड़े-बड़े आयाम हमने इसमें देख लिए हैं। सूरज देख लिए हैं, नदी देख ली है, हमने इसमें पेड़-पौधे देखे, लताएँ देखी, नदी देखी और हमने इसमें देखा धुआँ भी देख लिया।
पेड़ देखे, धुआं भी भी देखा, हाँ तो धुआं भी देख लिया, दीपक भी देख लिया, तो हर आयाम को हमने यहाँ छुआ है जिसमें हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिला है।
<chuckles> जी। हुँ। हुँ।
तो बच्चों ये थी हमारी प्यारी सी एक छोटी सी कविता जिसका शीर्षक है सीखो।
हुँ।
तो यकीनन बच्चों को पसंद आई होगी।
मैम मुझे लगता है कि बच्चों को बहुत पसंद आई होगी और क्योंकि बच्चों को अब ये भी नई-नई बातें पता चली कि वो अपने आस-पास अगर नज़र घुमाएँ, तो हर चीज़ से वो कुछ ना कुछ सीख सकते हैं जो आपको जीवन में आगे ही लेकर जाएगी।
हाँ, क्योंकि जितने भी उदाहरण यहाँ पे हमने देखे इस कविता में, वो कुछ ना कुछ सिखा रही है जो आपके लिए है।
हुँ।
कोई हमें शीश झुकाना, सम्मान करने की बात कर रहा है, तो कोई हमें मेहनत करने की बात कर रहा है, तो कोई हमें आगे बढ़ने की बात कर रहा है।
हुँ। हुँ।
तो ये जो सारे आयाम जो यहाँ हमने देखे हैं, यहाँ पे छुए हैं इस कविता द्वारा, तो आपको जो भी बात सिखा रहे हैं वो आपके जीवन के लिए बहुत फलदायक साबित होंगे बच्चों। तो ये कविता आपको बहुत कुछ सिखा रही है। आप रेनू, इस कविता के साथ साथ मैं एक चित्र भी लेके आई हूँ बच्चों के लिए, तो चलो चित्र दिखा देती हूँ बच्चों के लिए।
हुँ। हुँ। जी मैम, हम सभी वो चित्र देखना चाहेंगे। जी।
तो यहाँ पे आपको एक चित्र सुंदर सा दिखाई दे रहा है। यहाँ पे जल भी दिखाई दे रहा है, सूरज भी दिखाई दे रहे हैं, फल भी दिखाई दे रहे हैं।
हम्म।
देखा बच्चों, चिड़िया भी नजर आ रही है, फूल भी नजर आ रहे हैं।
चिड़िया भी नजर आ रही है मैम। हम्म।
तो बच्चों आप मुझे बताओ, अब क्या आप उगते सूरज को देख के आपके मन में पहले भाव क्या आते होंगे?
हम्म।
बच्चे बताएंगे कमेंट करके। हम गौरव से पूछें क्या?
हाँ मैम, क्योंकि वो भी बहुत एक्साइटेड है।
हाँ हाँ, और गौरव से पूछ भी लेते हैं कि वो कह रहा था हमें कि वो बहुत शांतिपूर्वक सुनेगा।
हाँ। हम्म।
दीदी मैं अच्छा बच्चा हूँ ना?
हम्म। तो गौरव, तुमने पूरी कविता सुनी?
बहुत अच्छे से दीदी, इतनी सुंदर कविता, कितनी चीजें सीखी मैंने इससे।
हम्म। हम्म।
तो दीदी अभी मैम ने हमें पूछा है कि उगते सूरज को देखते हुए मन में आपको क्या भाव आते हैं? दीदी दीदी जब मैं उगते सूरज को देखता हूँ ना, मुझे सबसे पहले बहुत अच्छा लगता है जब उसके दृश्य वो जो होता है, वो लालिमा होती है ना, जो पीले पीले सूरज, एकदम उगते हुए सूरज को।
तो क्या भाव आता है? हम्म। हम्म।
दीदी मुझे तो सबसे पहले सूरज उगते ही मैं क्या सोचता हूँ, मैं सोचता हूँ चलो आज बताऊं दीदी सच्ची बात, मैं सोचता हूँ चलो आज स्कूल जाते हैं, आज भी खूब मस्ती करेंगे।
हम्म। <laughs> मुझे पता था गौरव ऐसा ही कुछ सोचता है कि अब सूरज उग गया है तो अब मैं स्कूल जाऊंगा और दोस्तों के साथ मस्ती करूंगा।
गौरव, आप यही सोचते हो कि स्कूल जाके आप मस्ती करोगे? नहीं मैम, सूरज हमें जगनाना, जगना और जगाता है। तो मुझे ये भाव अभी पता तो चल गया है कि हमें जगना है और जगाना भी है। तो मैं गरिमा को तो जगाता हूँ, यानी कि मैं वो तो करता हूँ काम, और सूरज मुझे, मुझे मेरी मम्मी।
हम्म। हम्म। तुम्हें कौन जगाता है? हम्म।
गौरव को तो मम्मी जगाती है, लेकिन पहले बताओ तो सही कि आपको क्या भाव नजर आते हैं और आपको कैसा लगता है। दीदी मुझे बहुत अच्छा लगता है पहली बात तो, और सबसे ज्यादा जब सूरज आता है ना दीदी, तो चिड़िया जब कूकती है ना, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो जो मधुर सुर होते हैं ना, चहकाना चिड़ियों का सूरज के साथ, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
असल में वही मुझे जगाते हैं। मम्मी तो मैं कहता हूँ, लेकिन जब सूरज आता है, मुझे सूरज तो मैं देख नहीं पाता, लेकिन चिड़िया चहकाने लगती है तो मुझे पता चल जाता है कि सूरज दादा आ गए हैं।
चलो, ये तो सच्ची बात कही। मुझे लगता है गौरव ने ये सच्ची बात कही कि चिड़ियों की आवाज से वो जागता है।
हाँ बहुत
मैम, क्योंकि हमारे पास इस सत्र के लिए समय कम है, एक मिनट में हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ ऐसी बातें जो आप हमारे सभी विद्यार्थियों के साथ साझा करना चाहते हैं मैम, जाते-जाते।
ठीक है बच्चों, जैसे हमारे गौरव ने बहुत चीजें बताई और आपने इस कविता द्वारा भी देख ली गई है, आपने सुनी भी है।
हम्म।
तो बच्चों मैं आपसे एक ही प्रार्थना करने चाहूँगी कि आप जब भी कुछ सीखते हो अच्छी चीज़ें तो ज़रूर वो सीखें। ऐसे मत सोचिए कि जब आप जा रहे हैं, देखिए हम हर एक चीज़ से सीखते हैं। हम जब मधुमक्खी की बात लेते हैं, क्या मधुमक्खी हमें नहीं सिखाती क्या मेहनत करना?
हम्म।
हम चींटी से सीखते हैं, चींटी से भी सीखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो चींटी से क्या सीखते हैं ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। चींटी भी हमें कुछ सिखाती है। फूल तो आपको पता है, आपको पता है कि पेड़ क्या सिखाते हैं। तो हर एक छोटी चीज़ हमें कुछ ना कुछ अच्छी बातें सिखाती हैं। तो ज़रूर अपने आसपास देखिए, उनका सम्मान कीजिए और ज़रूर प्रण लीजिए कि प्रकृति को आपको बचाना है, क्योंकि प्रकृति का हर एक अंग, हर एक चीज़ आपके लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपके लिए मददगार होती है।
हम्म।
वो कहीं ना कहीं आपकी सहायता करते हैं और आपको सिखाते हैं।
जी। जी, तो ये बहुत ही अच्छी और सुंदर बात मैम आपने हमारे सभी बच्चों के साथ साझा की कि हर चीज़ जो है आपको कुछ ना कुछ सिखाती है और बच्चों बस आपको सीखने की ज़रूरत है। ये ललक और ये लगन आप अपने अंदर पैदा कीजिए कि आप अपनी हर अपने आसपास की हर चीज़ से आप कुछ ना कुछ सीखेंगे। और इस सत्र को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन जाने से पहले कविता मैम हम आपको बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप स्टूडियो आए और आपने ये कविता इतने अच्छे तरीके से सब बच्चों तक पहुंचाई।
दीदी मैं भी धन्यवाद कहना चाहूँगा मैम को।
हम्म।
आज पहली बार मैंने कविता सुनी और बहुत सुंदर कविता थी।
हम्म। अच्छा।
और और मेरे प्यारे मित्रों, अच्छे से सीखना, सीखो, कविता बहुत प्यारी है और अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई है उसमें।
हम्म।
तो आपको मेरा राम राम।
<laughs> ठीक ठीक है। तो गौरव को भी धन्यवाद करते हुए हम इस सत्र को यहीं पे समाप्त करना चाहेंगे और अपने सभी देखने वालों को कहेंगे बच्चों आप बहुत छोटे हैं, लेकिन यकीन मानिए आप इसी उम्र से आप ये सीखने की लगन आप अपने अंदर रखेंगे तो आप काफ़ी कुछ सीखेंगे और काफ़ी आगे जाएंगे। प्रकृति हमारी सबसे बड़ी शिक्षक होती है और निस्वार्थ भाव से आपको वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सीख देती है और सेवा करना बताती है। और इसी तरह का ये भाव आप अपने अंदर रखें। अभी फिलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति, लेकिन आप यूं ही हमारे साथ बने रहें। छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि उर्दू के तीसरी जमात के तलबा तालिबात के लिए हम लेकर आए हैं, जिसका अनुमान रहेगा हम। अभी फिलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति। नमस्कार।